तो गाइस फाइनली यह है H96 Max Plus यह Android TV Box है बिसिकली यह 4K Ultra HD TV Box है और मैं इस वीडियो में टेस्ट करने वाला हूँ कि क्या यह रियली में 4K है क्या इसमें जियो टीवी चलने वाला है नहीं क्या इसमें मेरर कास्ट का सपोर्ट दिया है कि नहीं तो सभी बाते मैं इस वीडियो में चेक करूंगा box content देखिए चोटा सा box है हाला कि H96 के बहुत सारे model number company ने निकाले हैं लेकिन यह max plus है न यह बहुत सस्ता है और बहुत अच्छे quality का नया माल है मैं आपको बताते हूं कि यह इतना सस्ता.com और bangoo.com दोनों पर यह मिल रहा है प्राइस देखो यार प्राइस चेंज होते रहते हैं अभी मेरे इतना सस्ता पर मैं चिसको 4000 का सेल कर रहा हूं 3999 का बैंगो.com पर लगबग यह 400-400 का सपास में मिलता है तो आप देखिए कभी प्राइस किसी पर कभ या किसी कर पर ज्यादा होता रहता है और हां मैं अपने साइट इतना सस्ता.com पर cash on delivery में भी एबलेबल करा दूँगा तो H96 Max Plus लिखा हूँ 4K यहां पर 32GB variation वाला है यह 64GB variation वाला भी मेरे पास स्टॉक है और आपको देखा दे कि यह पूरा का पूरा pack है पीछे के साइड में यहां पर operating system जो 8.1 वो लिखा हूआ है 32GB ROM और Made in China लिखा हूआ है यह 3328 है मैं इसके बारे में आपको detail बाद में बत कंण के साइड में और यहां पर है एक HDMI का केवल यह HDMI का केवल जो कि आपके पास status का होगा तो बिल्कुल आपके पास पहले से भी होगा और यह है एक remote normal remote यह वाय्स रिमोट नहीं है इसमें normal pencil लगेगा और यह काम करेगा voice remote वाला भी मेरे पास H96 Max Plus का voice remote वाला भी एबलेबल है चार जीवी बतीस जीवी में अबलेबल है शॉसाट जीवी का शायद अबलेबल नहीं है आप एक बर कस्टमर सपोर्ट को कॉल करके पता कर लीजिए और जिहां आपको चाहिए तो कैस्ट डिलिवरी में भी मैं हम लोग जो है आपको अबलेबल करा देंगे वाइस रिमोट कितना छोटा है मेरे हाथ में बिल्कुल यह आ जाता है लेफ्ट साइन में यहां पर SD कार्ड याने TF कार्ड को डिरेक्टी लगा सकते है यूस्बी वन यूस्बी दो याने दो यूस्बी पोर्ट है यहां से पावर सप्लाई के लिए यह एवी पोर्ट भी इसमें दिया गय तो आपको इसके लिए अलग से केवल खरीदना परेगा इस बॉक्स के साथ में आपको कोई केवल नहीं मिलता है मैं कुछिस करूंगा उसका वे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिशन में डाल दू मैं इसको फटा-फट से इस टीवी में कनेक्ट करते हैं और देखते हैं क्या फीचर से क्या हाडवेर है कितना स्पेस दिया गया है क्या-क्या एप हम इसमें यूज कर सकते हैं और कौन-कौन गेम हम केल सकते हैं गाइज सब्सक्राइब कर दिया है और सबसे फॉस्ट लुक आप खुद देख रहे हैं यह एंड्वाइड लिखा हुआ रहा है थोड़ असा टाइम लगता स्टार्ट होने में दस से पंद्रा सेकेंड यह फॉस्ट लूक आप देख लिए सबसे पहले लाइंगर सेलेक्शन करने के के लिए पूछ रहा है उनक्लिंगिश करता हम सेलेक्ट और यहां से करता हो नैक्स ट यहां पर रेमोट करता हूं यहां पिबही clones को सेलेक्ट करता हूं और यहां यहां पर जो सेट अफ है यह दिखी है इसेट आफ है सबसे पहले है नेट्फलेक्स फिर यहाँ पर यूट्टुब गूगल प्ले स्टोर्र माय फाइल और मियुजिक यहाँ पहने है पर सेटिंग एक बार देख लेते हैं क्या है एक एक सबसके सब्सक्राइब ब्लूटूथ पी है यानि इसमें ब्लूटूथ का सपोर्ट मिलता है साउंड आप अपने अड्जेस्ट कर सकते हैं डिस्प्ले सेटिंग है इन्पूट आप कर सकते हैं जो भी आप कीबोर्ड माउस मैं आपको चोटा कीबोर्ड दिखा रहा हूं एक यह दिख लिए चोटा स मैं कनेक करूंगा पहले रिमोट से देख लिए इन्पूट का फंक्शन है एप जो चाहें वो कर सकते हैं स्क्रीन सेवर है स्टोरेज स्टोरेज में एक बार चेक कर लेते हैं क्या है यहां पर कितना स्पेस है इंटर्नल स्टोरेज यहां पर 32GB शो कर रहा है साइड लाइड लाइट का इफेक्ट बहुत ज्यादा आपको शोर नहीं कर रहा होगा और टोटल राम मुझे 4096 MB शोर हो रही है यानि क्लियर हो गया 4GB RAM और 32GB ROM के साथ में मिलता है अब आउट में जाकर देख लेते हैं डिवाइस इंफॉर्मेशन H96 Max Plus है और यह जो वर्जन जो है पांच जुलाई 2018 का है क्या पता भी फॉम्वेर अपगेट जो पूछ ले और आपको मिल जाए नॉर्मल एंवाइट की जितने भी सेटिंग होती है डेटन टाइम लैंग्वेश कीवोड इस सारी सेटिंग आपको मिलेगी जो आप नॉर्मल फोन में यूस करते हैं त देखिए यूटूब के वीडियो देखिए मैं आभी आगे प्ले करके अपने टेक्निकल उता जीकिए वीडियो जरूर देखूंगा बाइडिफोल्ट इसमें ब्राउजर तो मिल रहे हैं आपके फोन में भी ब्राउजर मिलते हैं बट आप चाहें तो यहां है प्ले स्टो इसकी जरूरत नहीं है जैसा कि मैंने बताया था यह आलेडी इंस्टाल्ड है क्लिन अप मेरे खाल से कोई काम का अप होता नहीं है यह दी ल एल एने यह आइधिंग मिरर कास्टिंग के लिए अप्लिकेशन है मैं चेक कर लाता हूं यह मिरर कास्टिंग तो सुपोर्ट करत आपको पता है जैसे कि कोई एक्स्टरनल एसडी कार्ड लगा दे कोई पैंड्राइब लगा ले उसके लिए यहां पर यह शोग किया जाता है आपको फाइल मैंने जर इसके बाद प्लेस्टोर मैंने बता दिया था यह आप देख लिए गूगल है फाइल से एमाजोन प्रा है तो यहां पर अपनी सौट काट में प्लस और डाल सकते हैं उपर में क्या क्या इडी डाल देते हैं ताकि प्लेश्टोर में हम अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सके यहां पर सक्क्सफल एपने वाइफाई से कनेक्ट कर लिया हूं लैनपोर्ट भी हलाकि मेरा टीवी सब्सक्राइब यहां चलने वाले अभी जीमल के अकाउंट डालता हूं इसको लोगिन करने के बाद आपको कोई एक चोटा सा एप इंस्टॉल करके दिखाते हैं यस हमने अमस्वन प्राइम को सक्सफुल यहां पर लोगिन कर लिया है अब आप चाहें तो जो भी मूवी च अजाए प्ले करना आप लेकर सकते है चली मैं चोटा सा एकदम सॉट्व टाइम के लिए हम को दिवाना कर गई चली हम इसको थोड़ा घर करके देख लेते हैं सिर्फ थोड़ा देर के लिए क्योंकि ज्यादा देर नहीं कर सकते हैं और जी हाँ यह जो मूवी है विल्कुल फर्सक्लाज चल रही है कोई इसमें नहीं है अब की नेट की स्ट्रीट पे भी सारा का सारा यह डिपेंड करता है स्पीड बढ़ी आओगा तो क्वालिटी अब आप देख सकते हैं स्पीड घड़ी आओगा तो फिर चलेगा नहीं यहां पर मैं चोटा सा यूटूब प्ले करके देख लेता हूं मेरा वीडियो प्ले हो रहा है कि नहीं यहां पर मैंने यूटूब खेला टेकनिकल गुपता जी और यह एनिकास डॉंगल की हमने वीडिय इफार के देख लेते हैं यह चल रहा है कि नहीं यह जो वीडियो ऑफस्क्राइब लाट आपको देख लीजिए यह आलाго लग अलाग वालेटी है वो फोर के नहीं है अफकोर्स यह देख लिए यह फोर के वीडियो है नीचे यहां पर लिखा हुआ है थ्री एट फोर जिरो मुल्टिप्लाइटू वन से जिरो पिक्सल्स चोटा साब को शायद दिखनी रहा होगा तो डेफिनेटली यह फोर के वीडियो तो है बट मेरा यह दोनों चेक कर लेते काम कर रहे हैं नहीं डाउनलोडिंग प्रोसेस में तो है भाई यहां इस्टॉल भी हो रहा है इस्टॉल होने के बाद चला कर देखते हैं अगर चल जाएगा तब तो मज़ा जाने वाला है मुझे कोई भी किसी भी तरह का टाटा स्काइड डिटी इस टीवी कुछ भी नहीं लगाना है मुझे सिर्फ जियो टीवी चलाना है जो नेट की स्पीड है वो थोड़ा फास्ट रखना है और सारा चैनल आपको पता है जियो टीवी में कर सकते हैं इसके बार यहां पर रिजिस्टेशन डेफिनेटली करना हो का यूजर नेम और प यह स्टार्ट के हूं एंटीवी और यह फस्ट लाज चल रहा है बिदाउट वर्फरिंग बिदाउट को इटेंशन और यह लाइव है सबसे बड़ी बात कि यह लाइव चल रही है कपील का शो चल रहा है मैं लगा के देख रहा हूं यस डेफिनेटली यह कपील का शो भी यानि अब मुझे डिस्टीवी करिसाज करने के जरूबत नहीं है लाइव क्रिकेट मैस अस्ट्रेलिया और इंडिया का जो चल रहा था वह मैं भी आई पेल का तोड़ा सा शूट है यहां पर वह देख रहा हूं तो डेफिनेटली हलाकि पिक्चर की क्वालिटी देखा जा यहां पर नीचे देख लिए वाइफाई डिस्प्लेय का उफ्शन मिलेगा इसको आपको एक बार दबाना है यहां से जो भी आपके डिवाइस होंगे वो सर्च करेंगे अभी यह मेरा शौमी का पोको फोन यहां से दिख रहा है यह फोन को मैं सेलेक्ट करता हूं यहां से आप चेक कर सकते हैं जो मेरा स्मार्टफोन में है वही मेरा टीवी में शो कर रहा है जैसे मैंने यहां यूटूब खोला अब देख लीजिए वहां भी यूटूब यहां से खोल रहा है दित लिए थोड़ा से स्लो है क्योंकि आप देखिए लेग तोड़ा रहा रहा जाता हूं यहां भी वीडियो प्ले कर रहा हूं चलिए यहां पर मैं इसको इस तरह से स्क्रीन करता हूं यहां भी देखिए कुछ इस तरह से चल रहा है वाव आउसम यानि आपको अलग से मिरर कास्ट भी नहीं खरीदना पड़ेगा जिसकी प्रेस लबगा 800 रुपे का सपास मे आप उसको बता है कोई भी afect कर सकते हैं पूराना TV के लिए अलग से क्या वह लगाना पड़ेगा जो सेयर्टी वली टीविए SDMI के लिए SDMI port दिया है डिरेक्ली आप इसको connect कर सकते हैं और आप इसको smart TV बना सकते हैं तो guys उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगेगा इस वीडियो इसको like कीजिएगा इस TV box के regarding कुछ भी question है इस पूछना है नीचे comment करके आप पूछ सकते हैं इस वीडियो इसको like तो जरूर कीजिएगा और आप अपने दोस्तों में भी इसको share कीजिएगा तो फिलाल गस वीडियो में इतना ही फिले मिलता है नेक्स वीडियो में तक तक